Hello everyone and once again welcome to NS Online Education. My name is Naveen Kumar and आज हम इस वीडियो में कंटिन्यू करेंगे अपना टॉपिक Matrix. और लास्ट टाइम हमने पढ़ लिया था कि एडिशन कैसे करना है Matrix का, टाइप्स ऑफ Matrix क्या है, ऑर्डर क्या है, मल्टीप्लिकेशन भी पढ़ा था Matrix का, तो वो बेसिक हमने क्लियर कर लिया है। और आज हम बात करेंगे कि Matrix का Determinant कैसे फाइंड आउट करते हैं। इसके बाद दो दो चीज़ें जो आपकी बच जाएंगी उसमें है, एक है आपका आइगन वैल्यू जिसको हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और एक हम बात करेंगे आपका सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन, ठीक है, सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन। तो इतना ही कवर कर पाएंगे आपके GATE एग्जाम से पहले, ठीक है। कोशिश पूरी की मैंने <laughs> बट टाइम नहीं मिलता है, तो जितना टाइम मिलता है उसमें आपको मैं प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा बच्चों, जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको कुछ टॉपिक्स बताए थे, आज भी कुछ टॉपिक्स आपको मेंशन कर देता हूँ जो आप पढ़ सकते हैं, जिसमें आप पढ़ सकते हैं ए बी ए ब्लड ग्रुपिंग, ठीक है, A B A blood group, ठीक है, ये आपको इम्यूनोलॉजी में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि A B O blood grouping कैसे का है, आपका कौन सा एंटीजन प्रेजेंट होता है आरबीसी के ऊपर और कौन सी एंटीबॉडी किस एंटीजन के अगेंस्ट जनरेट होती है, तो ये एक बार आप पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा जो आप पढ़ सकते हैं वो है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन में आपका पूछा पूछा जाएगा ग्लाइकोलिसिस, टीसीए साइकिल और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन जो होता है रेस्पिरेशन के अंदर, ठीक है, उसके इनहिबिटर क्या है। तो देखिए मेन चीज़ ये है कि GATE आपसे ज़्यादा डीप में क्वेश्चन नहीं पूछेगा, वो सिर्फ बेसिक क्वेश्चन पूछेगा कि आपको पता होना चाहिए कि उसका फंक्शन क्या है, वो कहाँ पर हो रही है। तो जैसे लास्ट टाइम इससे क्वेश्चन आया था कि टीसीए साइकिल आपकी कहाँ पर हो रही है, तो इस तरीके के क्वेश्चन GATE एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आपको ये बेसिक नॉलेज पता होनी चाहिए कि कहाँ पर हो रही है, क्या फंक्शन है उनका, क्या, ठीक है। तो बेसिक पूछता है, वो जानना चाहता है कि आपको सब्जेक्ट्स की बेसिक नॉलेज है या नहीं है, ठीक है। अच्छा, एक काम करते हैं, टॉपिक्स तो काफ़ी ज़्यादा है, तो ये मैं कोशिश करता हूँ कि एक वीडियो आपको बना करके दे दूँ इस चीज़ के ऊपर कि एक लिस्ट ऐसे टॉपिक्स की जो दो दिन में आप अगर रिवाइज़ कर ले तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले GATE एग्ज़ाम में, ठीक है। तो मैं कोशिश करता हूँ जितनी जल्दी वो वीडियो बन जाए और आपको मैं वो प्रोवाइड कर देता हूँ वो लिस्ट, ठीक है। तो उसको आप क्या करिए, उन सारे टॉपिक्स को एक बार ज़रूर रिवाइज़ करके जाइएगा GATE एग्ज़ाम से पहले, ठीक है। तो होपफुली आपका GATE एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिस करते रहिए, यही दो दिन है आप लोगों के पास, ये सोचिए बस ये दो दिन में ना, ना सोना है ना कुछ करना है, ठीक है। तो जितना भी है यही दो दिन है, इसको अच्छे से यूटिलाइज़ कर लेंगे तो GATE एग्ज़ाम का रिजल्ट काफ़ी अच्छा हो जाएगा, आपके नंबर काफ़ी अच्छे आ जाएंगे, ठीक है, इंप्रूव कर लेंगे आप अपना रिजल्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक Matrix और डिटर्मिनेंट्स, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट्स तो इतना ही पढ़ेंगे जितना GATE एग्जाम के लिए ज़रूरी है, नहीं तो अदरवाइज टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो मैं नहीं चाहता आप लोगों का टाइम बिल्कुल भी वेस्ट हो, तो आज मैं समझाने से ज़्यादा रटवाने पे थोड़ा फोकस करूँगा, ठीक है। तो देखिए Matrix को किस तरीके से शो करते हैं। Matrix का रिप्रेजेंटेशन इस तरीके से होता है कि अगर आपके पास एक ही Matrix है ठीक है, ए बी और सी और डी इसके एलिमेंट हैं, तो उसका रिप्रेजेंटेशन क्या है बच्चों, उसका रिप्रेजेंटेशन ये है इस तरीके से, ठीक है। ये मॉडुलस का साइन होता है वैसे, लेकिन ये मॉडुलस नहीं है, ये क्या है, इसको हम क्या रीड करते हैं, इसको रीड करते हैं Determinant ऑफ ए। तो ये क्या है, ये आपका ये, ये जो आपका सिंबल है और बीच में ए है, तो इसको रीड करेंगे एज Determinant ऑफ ए, ठीक है। और इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, इस Matrix को यहाँ पे इसके अंदर इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ब्रैकेट का यहाँ पे ब्रैकेट थे बट यहाँ पे ब्रैकेट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मॉडुलस का साइन है वैसे तो, और इस तरीके से भी। तो और इसके अलावा बच्चों एक और तरीका है इसको रिप्रेजेंट करने का Determinant को, वो आपका डेल्टा, ठीक है। तो इसलिए बता रहा हूँ कि क्वेश्चन में जब आएगा आपसे पूछेगा तो हो सकता है इन सिंबल्स का यूज़ हो, तो आपको आप इनसे अवेयर होने चाहिए कि इनका मीनिंग क्या है, ठीक है। एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि Determinant सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर Matrix का ही निकाला जा सकता है, ठीक है। किसका निकाला जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर Matrix का ही Determinant फाइंड आउट कर सकते हैं। अब क्वेश्चन करेंगे तो उससे क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से Determinant फाइंड आउट करते हैं। तो देखिए determinant of a matrix of order one, ठीक है। अगर ऑर्डर वन है, ऑर्डर वन का मीनिंग क्या होता है, मैंने आपको बताया है कि Matrix जो होती है आ, उसका ऑर्डर होता है। ऑर्डर ये बताता है कि उसके अंदर कितने रोज हैं और कितने कॉलम हैं, ठीक है। लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी ये बात, ठीक है। जैसे कि आपका ये जो Matrix थी पीछे, ये वाली जो Matrix है ये क्या है, 2 by 2 matrix है। क्यों? क्योंकि इसमें दो रो हैं, वन और टू, और कॉलम कितने हैं, वन एंड टू, तो ये क्या है, 2 by 2 की Matrix है। अब क्योंकि स्क्वायर Matrix में रोज और कॉलम दोनों सेम ही होते हैं तो इसको हम सिर्फ टू से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर एक ही वर्ड लिखा हुआ है, अगर ऑर्डर सिर्फ टू लिखा हुआ है, इसका मतलब वो क्या है कि स्क्वायर Matrix है 2 by 2 की, क्लियर। तो इसी तरीके से यहाँ पे लिखा है वन, तो ये क्या है, एक स्क्वायर Matrix है वन बाय वन की, तो यानी कि ये इसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट होगा। कितने एलिमेंट होंगे, एक ही एलिमेंट होगा, क्योंकि इसका ऑर्डर वन है, तो एक ही रो और एक ही कॉलम, तो एक ही रो एक ही कॉलम से सिर्फ एक ही एलिमेंट आ सकता है इसके अंदर, क्लियर है। तो इसका Determinant क्या होगा, तो अगर आपका कोई ऐसी Matrix है जिसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट है तो उसका Determinant बच्चों वही होगा जो एलिमेंट उसके पास है। तो एक ही एलिमेंट है इसके पास, तो वही क्या बन जाएगा इसका, ये वन ही क्या बन जाएगा इसका Determinant बन जाएगा, क्लियर है। यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं है। बात करते हैं कि अगर टू बाय ऑर्डर टू है, यानी कि ऑर्डर टू का मीनिंग क्या है कि 2 by 2 की Matrix है, तो 2 by 2 की Matrix अगर आपके पास है तो किस तरीके से निकालेंगे, तो 2 by 2 matrix में क्या करते हैं बच्चों, ये जो अपोजिट एलिमेंट है, क्या है, अपोजिट एलिमेंट है, इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। क्या कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई, आता है ना क्रॉस मल्टीप्लाई करना, तो इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तो इसकी मल्टीप्लाई इससे करो, इसकी मल्टीप्लाई इससे करो, और दोनों को क्या कर दो, माइनस कर दो। तो देखो यहाँ पे यही काम हुआ है, इन्होंने क्या किया है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, और दोनों को क्या कर दिया, माइनस कर दिया। Is that clear? तो ये क्या है, determinant for two order of two by two matrix के लिए है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था GATE 2018 में, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि 2 by 2 matrix का कैसे फाइंड आउट करते हैं Determinant, ठीक है। तो जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि Determinant फाइंड आउट करने के लिए एक तो इसको रिप्रेजेंटेशन के साथ Determinant का इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, फोर माइनस थ्री माइनस सिक्स और ये आपका टू, ठीक है। और कैसे फाइंड आउट करना है Determinant, बहुत ईजी है। आपको क्या करना है, इनके अपोजिट एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं उसी तरीके से इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। याद रखिए पहले यहाँ से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद ये वाला। तो फर्स्ट पहले फोर की मल्टीप्लाई टू से, तो फोर इंटू टू, then minus का साइन और उसके बाद जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है, minus six into minus three, तो minus six into minus three, बहुत ईजी सिंपल। तो फोर टू जो आपको पता है एट होता है, माइनस और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, सिक्स थ्री जा एटीन, माइनस का एटीन, तो यहाँ से कितना आएगा आंसर, यहाँ से आ जाएगा आपका answer minus ten. So our answer is minus ten. तो ये आपने देखा कि किस तरीके से आपको सॉल्व करना है 2 by 2 matrix, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 3 by 3 Matrix के लिए, ठीक है। बट देखिए ध्यान से, ये वो था 2 by 2 matrix, ये 3 by 3 Matrix है, इसका Determinant इतनी आसानी से नहीं लिखने का। तो मेरी बात को ध्यान से समझिए, आज मैं पहली बार रटवाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है अभी टाइम ज़्यादा नहीं है, तो चीज़ों को रट लेना ही ठीक रहेगा। समझाना मुझे अच्छा लगता है, बट आज मुझे थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करना पड़ रहा है, ठीक है। तो कोई नहीं, समझिए। देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले इसके ऊपर मेंशन करना है प्लस माइनस प्लस, ये चीज़ आपको मेंशन कर लेनी है इनके ऊपर। क्यों करनी है अभी बताएंगे। देखिए Determinant इसका फाइंड आउट करना, तो Determinant का सिंबल होता है वैसे ये, तो इसको यूज कर लेते हैं इक्वल्स टू। तो जब आपको Determinant फाइंड आउट करना है किसका, 3 by 3 Matrix का, तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, रो वन, किससे, रो वन से स्टार्ट करेंगे। तो रो वन को फॉलो करना है, एक्सपेंड करना है रो वन को इस डायरेक्शन में। आप चाहें तो रो टू के लिए भी कर सकते हैं ये काम, रो थ्री के लिए भी कर सकते हैं, इवन आप कॉलम के लिए भी कर सकते हैं, column one, column two, column three, बस किसी एक के लिए करना है। और सबसे Determinant सेम ही आता है। अगर रो वन को फॉलो करोगे तब भी Determinant सेम आएगा, रो टू को फॉलो करोगे तब भी सेम आएगा, रो थ्री को भी करोगे तो भी सेम आएगा, फर्स्ट कॉलम को करोगे, सेकंड को करोगे, थर्ड को करोगे तब भी आपका आंसर सेम ही आएगा। बट ईजी रखने के लिए हमेशा क्या करिए, फर्स्ट रो का ही यूज़ कीजिए। तो हम फर्स्ट रो का यूज़ करेंगे और फर्स्ट रो की डायरेक्शन हम ये लेंगे लेफ्ट टू राइट। क्लियर है? तो लेफ्ट टू राइट में रो वन में पहला एलिमेंट क्या आ रहा है बच्चों, लेफ्ट टू राइट रो में पहला एलिमेंट है थ्री।
क्लियर। इसके ऊपर साइन कौन सा लगाया मैंने, प्लस का, तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्लस थ्री, लिखा प्लस थ्री, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है। नेक्स्ट चीज़ हमें क्या करनी है, नेक्स्ट चीज़ हमें करनी है अपने हाथों से या फिर आपके पास जो भी उपकरण अवेलेबल है, ठीक है, उनका यूज़ करते हुए आप क्या कीजिए कि जिस ये जो आपका थ्री है, ये जो एलिमेंट है थ्री, वो जिस रो में लाई कर रहा है और जिस कॉलम में लाई कर रहा है उसको हाइड कर लीजिए। तो देखिए ये जो थ्री एलिमेंट है वो रो फर्स्ट में लाई कर रहा है, तो मैंने इस रो फर्स्ट के जो एलिमेंट है उनको मैंने ये लीजिए गायब कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से जो आपका थर्ड एलिमेंट है, ये जो फर्स्ट एलिमेंट है रो वन का, ये किस कॉलम में लाई कर रहा है, फर्स्ट कॉलम में लाई कर रहा है, तो मैं इसके एलिमेंट्स को भी क्या कर देता हूँ, इसको भी हाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो अब ये आपको दिखाई नहीं देंगे। अब आपको क्या दिखाई दे रहा है, अब जो आपको दिखाई दे रहा है बच्चों वो है ये, वो है ये आपकी टू बाई टू की Matrix. क्या दिखाई दे रही है आपको, ये दिख रही है टू बाई टू की Matrix. दिख रही है टू बाई टू की Matrix या नहीं दिखाई दे रही है? दिख रही होगी है, ऐसी बात तो नहीं है, काफ़ी बड़ी है। तो ये टू बाई टू की Matrix आपको साफ साफ दिख रही है, तो ये टू बाई टू की Matrix है with in three by three matrix. आपको क्या करना है, अभी मैंने आपको सिखाया था ना कि टू बाई टू Matrix का Determinant कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे फाइंड आउट करते हैं कि अपोजिट एलिमेंट्स की मल्टीप्लाई करके। कैसे, अपोजिट एलिमेंट की मल्टीप्लाई कर दीजिए और दोनों को माइनस कर दीजिए। यही तो पढ़ा है आपने कि अपोजिट एलिमेंट की मल्टीप्लाई करो माइनस कर दो, यही पढ़ा आपने, तो वही काम मैं यहाँ पे करेंगे। तो देखिए ये ब्रैकेट बनाया मैंने यहाँ पे, ब्लू कलर से कर लेते हैं, रेड अगर लो रेजोल्यूशन पे वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो रेड कलर शायद क्लियरली विजिबल नहीं होता है, ठीक है, ऐसा मुझे बताया किसी ने, ठीक है। तो देखिए तो हमें क्या करना है, विद इन ब्रैकेट बनाइए और इनकी जो क्रॉ इनका Determinant फाइंड आउट कर लीजिए। अब यही तो बचे सिर्फ, ये क्या है टू बाई टू की Matrix है, इसका Determinant फाइंड आउट कर लीजिए। कैसे निकलेगा, फाइव इंटू फोर, तो माइनस फोर है तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी, फिर माइनस माइनस करेंगे किसको, इन दोनों को, तो जीरो को एट से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही आएगा ना बच्चों, तो ये आ गया जीरो। इज दैट क्लियर, यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर। ये हो गया आपने फर्स्ट एलिमेंट का निकाल लिया। क्या निकाला ये आपने, फर्स्ट एलिमेंट का आपने फाइंड आउट किया है। अब हमें किसका फाइंड आउट करना है, तो अब हमें फाइंड आउट करना है बच्चों सेकंड एलिमेंट का। किसका फाइंड आउट करना है, ये सॉरी माइनस हट गया, माइनस को लगाते हैं जी। तो फर्स्ट एलिमेंट अब हमने फाइंड आउट कर लिया है, तो एक काम करते हैं फर्स्ट एलिमेंट को ही गायब कर देते हैं क्योंकि अब इसका काम खत्म हो गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट एलिमेंट पे चलते हैं। नेक्स्ट एलिमेंट क्या है हमारा, नेक्स्ट एलिमेंट है आपका ये जीरो। तो नेक्स्ट एलिमेंट जीरो के लिए फाइंड आउट करना है अब हमें, तो जीरो के लिए कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो पहले इसको लिखते हैं माइनस, माइनस क्यों लगा रहा हूँ क्योंकि देखिए यहाँ पे प्लस लगाया क्योंकि ये प्लस लगाया क्योंकि यहाँ पे प्लस था, यहाँ पे अब क्या है नेक्स्ट क्या है, ये माइनस है, तो माइनस जीरो, तो minus zero, clear, with in bracket, bracket बना लेते हैं, ब्रैकेट बनाते हैं, ये लीजिए। अब इस ब्रैकेट में हमें क्या करना है, Determinant फाइंड आउट करना है। लेकिन किसका Determinant फाइंड आउट करेंगे कि जिस रो में जीरो एलिमेंट लाई कर रहा है उसको हाइड कर दीजिए उसके एलिमेंट को, और जिस कॉलम में ये लाई कर रहा है उसके उस एलिमेंट्स को भी हाइड कर दीजिए। तो आपके पास क्या बचेगी, एक टू बाई टू की Matrix आपको दिख रही होगी, उसको उसके उनकी क्या करनी है, हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है, या फिर आप कह लीजिए हमें उनका Determinant फाइंड आउट करना है। तो टू की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फोर से और इसका Determinant फाइंड आउट करेंगे तो कितना आएगा, two minus four minus eight आएगा। क्लियर। माइनस फिर किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स जीरो का जीरो होता है तो ये आपका जीरो आ गया। क्लियर। यहाँ तक कोई डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो ये आपने सेकंड एलिमेंट का भी निकाल लिया। ये मैं आपको इसलिए निकलवा रहा हूँ, वैसे तो जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो ही आ जाएगा, बट मैं आपको सिखाने के लिए ये पूरा सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट सिंबल किसका लगा हुआ है, प्लस का, तो प्लस बनाएंगे और फिर से इसको क्लियर कर लेते हैं सारी चीज़ों को। अब हमने क्या किया है, हमने ये वाला भी एलिमेंट कवर कर लिया है, तो बस एक ही एलिमेंट आपका बच गया, वो है ये वाला जीरो। कौन सा वाला है, ये जीरो। इसके लिए हमें फाइंड आउट करना है, तो इसको लिख लेते हैं प्लस जीरो, फिर विद इन ब्रैकेट बनाएंगे। अब आपको पता है कि क्या करना पड़ेगा, सेम चीज़ें हमें करनी है कि जी एलिमेंट जिसमें लाई कर रहा है उसके दो, उसकी रो को हाइड कर दीजिए, वो पहले से हाइड करके हमने, और इसके कॉलम को भी हाइड कर दीजिए। तो ये कॉलम इसका हमने हाइड कर दिया, तो क्या बचा है, टू बाई टू की Matrix बची, इनका हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो टू की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एट के साथ और फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ, और दोनों को माइनस करेंगे। तो टू पहले हमेशा यहीं से मल्टीप्लाई करना, पहले टू की एट से, तो टू माइनस एट कितना आएगा, minus sixteen minus five six thirty. Is that clear? यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है। अब ये मैंने आपको समझाया है कि अगर ये जीरो नहीं होते तो आप कैसे सॉल्व करते, ठीक है। बट यहाँ पे जीरो है तो ये तो बहुत ईजी है, ये ये जीरो है, ये भी जीरो ही आएगा, तो सिर्फ और सिर्फ सॉल्यूशन यहाँ से आएगा इस पार्ट से। मुझे यहाँ यहाँ से ही क्लियर हो गया था जैसे ही जीरो आया कि जीरो की मल्टीप्लाई किससे भी करोगे जीरो हो जाएगा, बट आपको समझाने के लिए मैंने पूरा लिखा है, ठीक है। तो सॉल्व कर लीजिए इसको, तो माइनस ट्वेंटी माइनस जीरो तो सेम ही रहेगा, तो थ्री टू जो सिक्स माइनस सिक्सटी। तो बच्चों इसका आंसर कितना है, इसका Determinant है आपका minus sixty. Is that clear? यहाँ तक आप लोगों को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा एक चीज़ और बता देता हूँ कि आखिर माइनस प्लस साइन कैसे डिसाइड होते हैं। ये माइनस प्लस साइन ऐसे डिसाइड होते हैं इससे कि माइनस वन की पावर, सॉरी पूरा लिख देता हूँ यहाँ पे, माइनस वन की पावर आई प्लस जे, इससे डिसाइड होगा। किससे डिसाइड होगा? इससे डिसाइड होगा कि आपका माइनस का साइन रहेगा या फिर प्लस का साइन रहेगा। कैसे देखते हैं। पहला देखिए, सबसे पहला एलिमेंट क्या है, ये थ्री है। तो जो थ्री एलिमेंट है इसकी पोजीशन क्या है, इसकी पोजीशन है वन वन, क्योंकि ये फर्स्ट रो में लाई करता है और उसका कॉलम भी क्या है बच्चों, फर्स्ट है। जो थ्री है ये क्या है, इसका फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस वन की पावर आई की वैल्यू क्या है, ये आई की आई बताता है रो, ये क्या है रो को मेंशन करता है, और जे बताता है कि वो किस कॉलम में है एलिमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, ये आई है और ये जे है।
तो ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो ये कितना हो गया, माइनस वन की पावर टू और माइनस वन की पावर टू क्या आ जाएगा, आंसर आएगा वन, ठीक है। माइनस वन का स्क्वायर वन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसी तरीके से जो सेकंड एलिमेंट है ये किसकी, इसके ये फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम में लाया करता है, तो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम का जो एलिमेंट है उसके लिए निकालते हैं, उसके लिए कितना हो जाएगा, माइनस वन की पावर वन प्लस टू, तो ये हो जाएगा माइनस वन और ये ऊपर आ गया थ्री, और आपको पता है कि इसके मतलब ये ऑड है तो यहाँ पे क्या आएगा आंसर, माइनस वन, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि पहले प्लस आएगा क्योंकि यहाँ पे पावर क्या है, इवन है, समझ रहे हैं आप मेरी बात को, क्योंकि जब तक माइनस वन की पावर इवन रहेगी तब तक तो ये आपका क्या है, वन रहेगा, और जहाँ पे इसकी पावर ऑड हो जाएगी तो ये माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी पावर क्या थी, यहाँ पर इसकी पावर इवन थी तो प्लस, यहाँ पे इसकी पावर ऑड थी तो माइनस वन, यहाँ पे फिर से इवन हो जाएगी प्लस, फिर अगला जो आएगा उसकी ऑड हो जाएगी तो वो माइनस हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है। तो ये था solution three by three matrix का, एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाएगा। अब हम बात करेंगे आपकी two by four by four matrix की। तो ये एग्जांपल है फोर बाई फोर मैट्रिक्स का, ठीक है। ये थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स से थोड़ा मतलब बड़ा है, इसलिए वो जो आपका थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स था वो एक नंबर में था शायद, और ये आपका टू मार्क्स में है, ठीक है। तो ये काफ़ी पुराना क्वेश्चन भी है, ट्वेंटी इलेवन में पूछा गया था, तो रेयरली अब शायद इतना बड़ा क्वेश्चन आए, बट इतना बड़ा भी क्वेश्चन नहीं है, तो सॉल्व करने की कोशिश करेंगे इसको। देखते हैं कि फोर बाई फोर मैट्रिक्स कैसे सॉल्व करते हैं। तो हमने देख लिया है कि वन ऑर्डर की मैट्रिक्स कैसे सॉल्व करते हैं, टू ऑर्डर की मैट्रिक्स कैसे सॉल्व करते हैं, अब हम देख रहे हैं फोर्थ ऑर्डर की मैट्रिक्स कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसी तरीके से आप बाकी की मैट्रिक्स इसके बाद कितना भी बड़ा ऑर्डर क्यों ना हो जाए उसको सॉल्व कर सकते हैं, बट इससे अगर फाइव बाई फाइव की मैट्रिक्स आ जाए तो उसको सॉल्व करने बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो वो आपसे कोई नहीं पूछेगा, ठीक है। तो इसको भी देख लेते हैं, फोर बाई फोर की भी नहीं पूछनी चाहिए थी, बट ठीक है पूछा है उन्होंने तो आंसर करना पड़ेगा। तो देखिए इसके लिए क्या करते हैं, पहले तो आपको वही करना पड़ेगा जस्ट जो आपने थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स के लिए किया था। क्या किया था, पहले आप साइन लगा लीजिए, प्लस माइनस प्लस और माइनस, उसके बाद एक एक एलिमेंट की बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट एलिमेंट की, ठीक है। तो हम यहाँ पे भी क्या है, फर्स्ट रो लेंगे और कहाँ से कहाँ मूव करेंगे, इस डायरेक्शन में मूव करेंगे। तो इस डायरेक्शन में अगर हम मूव करेंगे तो हमारा पहला एलिमेंट क्या आएगा बच्चों, पहला एलिमेंट हमारा आएगा वन, क्या आएगा वन, वो भी क्या है प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं इसको प्लस वन। अब प्लस वन जब आपने लिया है तो हमें वही करना पड़ेगा जो हम कर रहे थे, क्या कि हमें ये एलिमेंट, ये जो आपने एलिमेंट सेलेक्ट किया है वो जिस भी रो या जिस भी कॉलम में आता है उसको हाइड कर दीजिए। तो ये इस रो में आता है और इस कॉलम में आता है, इसको हाइड कर दीजिए। उसके बाद क्या बचा बच्चों, इसके बाद आपकी बची है थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स। क्या बची, थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स बची है। तो उसको आप यहाँ पर इस तरीके से लिख लीजिए, कहने का मतलब ये है कि आपको सबसे पहले इस थ्री बाय थ्री Matrix का Determinant फाइंड आउट करना पड़ेगा, जैसे आपने पीछे फाइंड आउट किया था, और उसके बाद इसके मल्टीप्लाई इस कंपोनेंट से कर दीजिएगा, तो इसका Determinant यहाँ से इस तरीके से फाइंड आउट किया जाएगा। तो ये हो गया फर्स्ट एलिमेंट, क्लियर है। तो फर्स्ट एलिमेंट के लिए क्या है, फर्स्ट एलिमेंट और इसके लिए ये जो इसकी थ्री बाई थ्री की Matrix है उसको हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया, क्लियर है। अब नेक्स्ट एलिमेंट देखते हैं कि आपका नेक्स्ट एलिमेंट क्या है। तो ये तो हो गया, इसको हटा दीजिए, ये हो गया। अब नेक्स्ट एलिमेंट आपका माइनस जीरो, तो आपको पता है किसी भी चीज़ की जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा, ठीक है। तो माइनस जीरो, तो इसके लिए मैं कुछ नहीं लिख रहा हूँ, इसके लिए मैं डायरेक्ट अभी जीरो रहने दे रहा हूँ। नेक्स्ट जो आएगा उससे आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, तो जीरो के लिए तो जीरो ही आएगा। नेक्स्ट है आपका ये प्लस वन, अब ये प्लस तो है बट ये ये जो वन है एलिमेंट है वो तो पहले से माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस वन। अब माइनस वन लेंगे तो इसकी तो मल्टीप्लाई करने से कोई चीज़ जीरो नहीं होगी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें वही करना है जो हम कर रहे थे कि हमें पहले इसकी रो को हाइड करना पड़ेगा जिस रो में लाई करता है, और जिस कॉलम में ये लाई करता है उसको हाइड कर दीजिए, ठीक है। फिर इस दोबारा से आपके लिए क्या बच गई, अब आपके लिए बच गई है थ्री बाई थ्री की Matrix. तो थ्री बाई थ्री की Matrix को दोबारा से नोट डाउन कर लीजिए। तो फोर सेवन टू, इस कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले आपको इसका Determinant फाइंड आउट करना पड़ेगा थ्री बाई थ्री Matrix का, और उसके बाद आप इसके मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस वन से, ताकि फोर बाई फोर Matrix का Determinant फाइंड आउट किया जा सके। क्लियर है, यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं है। तो ये आ गया इसका। अब देखते हैं नेक्स्ट एलिमेंट क्या है इस रो में। इसके इस रो में जो नेक्स्ट एलिमेंट आपका आता है वो क्या है, दैट इज जीरो. तो जीरो तो किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपने फाइंड आउट कर लिया फोर बाई फोर Matrix का यहाँ तक, क्लियर, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि हमें फाइंड आउट करना है इस थ्री बाई थ्री Matrix का Determinant, ठीक है। जैसे अभी पीछे फाइंड आउट किया था ना, बिल्कुल वैसे ही फाइंड आउट करना है। तो थ्री बाई थ्री के लिए टू बाई टू का निकालना पड़ता है, ठीक है। तो सब इंटरलिंक्ड है आपस में। तो देखते हैं, यहाँ से निकालते हैं, फाइंड आउट करते हैं। तो इसका निकालना है तो यहाँ पे एक बड़ा ब्रैकेट मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ और अंदर के लिए कोई दूसरा कलर यूज़ कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे भी आपको वही मेंशन करना पड़ेगा, plus minus plus plus minus plus plus minus plus, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपने मेंशन कर दिया प्लस माइनस वन। सबसे पहला एलिमेंट क्या है, सबसे पहला एलिमेंट लेंगे आप सेवन, तो सबसे पहला एलिमेंट हम लेंगे सेवन, तो लिखते हैं प्लस सेवन, प्लस का है सेवन, तो seven, then with in bracket ब्रैकेट में देखिए, अब आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, आपको पता है आपको हाइड करना पड़ेगा ज़ीरो को और टू को हाइड करना पड़ेगा, और जिस कॉलम में ये आता है उसको भी हाइड करना पड़ेगा। तो ये हमने हाइड कर दिया। अब हमारे पास क्या बची है, टू बाई टू की Matrix बची है। तो इसका हम आपको पता है क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसका इसके साथ और इसका इसके साथ। तो माइनस वन इंटू माइनस वन तो माइनस वन आएगा, देन माइनस टू वन जा टू, तो यहाँ से आ गया टू। तो ये आपने सेवन के लिए कर लिया, ठीक है। तो ये हमने सेवन के लिए फाइंड आउट किया। इसी तरीके से आपको बाकियों के लिए भी फाइंड आउट कर लेना है। अब मैं थोड़ा जल्दी जल्दी इसको सॉल्व करूँगा, अदरवाइज टाइम लगेगा। तो नेक्स्ट एलिमेंट है माइनस जीरो, तो माइनस जीरो के लिए तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, इसको सिर्फ जीरो लिख दीजिए क्योंकि इससे जो भी मल्टीप्लाई होगा वो जीरो हो जाएगा। तो इसको भी रहने देते हैं। फिर नेक्स्ट एलिमेंट क्या है, नेक्स्ट एलिमेंट आपका ये प्लस टू, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हम हाइड करेंगे जिस रो में लाई करता है उन एलिमेंट्स को और जिस कॉलम में लाई करता है उन एलिमेंट्स को। जो हमारे पास बचेगा उसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये प्लस का टू है तो प्लस टू लिखिए पहले, ब्रैकेट बनाइए, ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करिए वन की टू के साथ और इसकी इसके साथ, तो ये वन टू वन जा टू और माइनस इंटू जीरो तो जीरो ही हो जाएगा, तो ये जीरो। क्लियर है। तो ये आपने फाइंड आउट कर लिया है फर्स्ट Matrix के लिए, फर्स्ट Matrix की आ, का Determinant आपने फाइंड आउट कर लिया। क्लियर। तो ये आपने, ये आपका आ गया। गुड, अच्छा काम किया आप लोगों ने, मतलब मैंने, ठीक है। तो ये माइनस जीरो और ये माइनस वन, इसको एज इट इज़ लिख लीजिए। अब बात करते हैं इस Matrix की, इसको भी सॉल्व करना पड़ेगा हमें। तो इसका सॉल्यूशन देखिए, यहाँ पर भी इसी तरीके से करना है। तो वीडियो को पॉज कीजिए और उसके बाद खुद से फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए कि इसका आंसर कैसे निकालेंगे। इसके लिए रेड यूज़ कर लेते हैं। तो ये देखिए क्या है, ये प्लस का फोर, प्लस का फोर, तो पहले लिखेंगे फोर, फिर बनाएंगे ब्रैकेट। ब्रैकेट के अंदर आपको पता है कि जिस रो में लाई करता है उसको हाइड कर दीजिए और जिस कॉलम में लाई करता है उसको हाइड कर दीजिए। तो बचेगा ये, ये Matrix बचेगी आपके पास। इसका Determinant फाइंड आउट कर लीजिए, वन इंटू वन तो वन और जीरो माइनस वन और जीरो इंटू वन तो जीरो। नेक्स्ट एलिमेंट देखते हैं। नेक्स्ट एलिमेंट क्या आएगा आपके पास, ये हो गया ये, ये और नेक्स्ट एलिमेंट आपके पास ये माइनस का सेवन, तो लिखिए माइनस सेवन, फिर ब्रैकेट बनाइए। उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये जिस रो में लाई कर रहा है उसको नेग्लेक्ट करिए, जिस कॉलम में लाई कर रहा है उसको नेग्लेक्ट करिए। तो बचेगा क्या, बचेगी ये, एक तो ये बचेगा और एक ये, तो इनके बीच में क्रॉस मल्टीप्लाई कराइए। तो वन की मल्टीप्लाई इस वन से होगी तो वन वन जा वन माइनस टू वन जा टू, तो माइनस टू। देन ये सेवन वाला भी हो गया। उसके बाद आपका नेक्स्ट एलिमेंट की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट एलिमेंट क्या है, नेक्स्ट एलिमेंट है प्लस टू, प्लस टू लिखिए, ब्रैकेट बनाइए, फिर जिस ये रो में लाई करा उसको नेगलेक्ट करिए, जिस कॉलम में लाई करा उसको नेगलेक्ट करिए, फिर एक टू बाई टू की Matrix बचेगी, उनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो वन जीरो ज़ा जीरो माइनस टू वन ज़ा टू। तो ये था आपका इस तरीके से सॉल्यूशन, ऐसे फाइंड आउट करना है इसका, ठीक है। इसलिए दो नंबर में दिया है, न्यूमेरिकल सॉल्व करते तो भी थोड़ा टाइम लगता, यहाँ पे सॉल्व किया तो भी थोड़ा टाइम लग गया, ठीक है। <clears throat> अब सॉल्व कर लीजिए जल्दी से।
तो देखिए क्या आएगा, ये आएगा वन, तो वन तो ऐसे ही रहेगा, इसको छोड़ ही दो। यहाँ पे देखते हैं अंदर, अंदर क्या है, ये ये है two minus two minus one यानी कि minus three, minus three into seven करेंगे तो कितना आएगा, इससे आएगा आपका ये जो पूरा है इससे आ रहा है आपका माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है। फिर आगे चलिए, ये क्या है टू टू जा फोर, तो यहाँ से आ रहा है फोर, ठीक है। यहाँ पे आइए, ये क्या है फोर वन जा फोर, ये क्या है वन वन माइनस टू तो माइनस वन आएगा, माइनस सेवन माइनस सेवन कितना आएगा, प्लस सेवन हो जाएगा, minus seven into minus one plus seven. फिर ये देखिए ये माइनस टू माइनस टू और प्लस टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस का फोर, क्लियर है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये प्लस का फोर कैंसिल हो जाएगा माइनस के फोर से, जो बचा है उसको ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो कितना बचा है हमारे पास, उसको ऐड करेंगे तो इसका सम क्या हो जाएगा बच्चों, इसका टोटल सम हो जाएगा आपका minus twenty one plus four, then ये ज़ीरो तो है ही, तो minus one within bracket seven और सेवन ही बचा है बस आप लोगों के पास, तो यहाँ से कितना आएगा, तो minus twenty four into plus four हो जाएगा आपका, और ये माइनस का सेवन हो जाएगा, तो माइनस सेवन और माइनस ट्वेंटी वन ये हो जाएगा आपका minus twenty eight, minus twenty eight plus four and that will be give you minus twenty four. तो बच्चों यहाँ से आंसर क्या आ गया, minus twenty four, that means हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर है। और इसके अलावा तो आज हमने क्या क्या देख लिया डिटर्मिनेंट्स में, आज हमने फाइंड आउट किया कि determinant for order one, for order two, for order three and for order four. तो बस इन्हीं क्वेश्चंस को एक बार आप प्रैक्टिस कर लीजिए और उससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको करने की जरूरत नहीं है, बस इन्हीं क्वेश्चन की एक बार प्रैक्टिस और कर लेना, ठीक है। तो आपका डिटर्मिनेंट्स अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप हंड्रेड परसेंट उसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो आपकी videos रह गई हैं वो हैं आइगन वैल्यू पे, और एक आपकी वीडियो बनेगी सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन, ठीक है। तो वो मैं जल्दी आपकी अपलोड कर दूंगा। इसके अलावा एक वीडियो मैं आपकी और अपलोड करूंगा जिसमें आपका Important Topics मेंशन होंगे, जो कि आप अपने अभी जो आपके दो दिन बचे हैं GATE एग्जाम से पहले उनमें आप उनको प्रिपेयर ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। वो ऐसे टॉपिक होंगे जो कि आपके GATE एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप उनको अगर प्रिपेयर कर लेंगे तो आप लोगों के लिए बेनिफिट रहेगा, आप लोगों का GATE स्कोर अच्छा आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा कि वो वीडियो जल्दी से जल्दी अपलोड हो जाए, ठीक है, बट गारंटी नहीं ले सकता, ठीक है। तो अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिए, बिल्कुल भी लेज़ी मत होना इस टाइम पे, ठीक है। और बस ये दो दिन है, बस ये समझ लीजिए कि आपको इस दो दिनों में आपको जो है बहुत मेहनत करनी है, क्योंकि कि देखिए प्रिपरेशन जो है ना लास्ट के डेज में सबसे ज़्यादा अच्छी होती है, <laughs> ठीक है, इस चीज़ को याद रखिए। मैंने यही नोटिस किया है कि जब भी मैं मैं खुद प्रिपेयर करता था एग्जाम्स के लिए तो क्या है लास्ट के जो ये जो टू थ्री डेज होते हैं ना, इनमें सबसे अच्छी प्रिपरेशन होती है, उससे पहले नहीं होती है, उससे पहले टेंशन नहीं होती ना एग्जाम की। बट अब जब टेंशन आ जाती है ना तो बहुत अच्छी जल्दी जल्दी चीज़ें समझ में आती हैं, जल्दी जल्दी चीज़ें याद हो जाती हैं, ठीक है। तो इस समय आप जितना पढ़ लेंगे वो आप लोगों के लिए बहुत मतलब यूज़फुल रहेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, पॉसिबली जल्दी अपलोड करेंगे। All the best for your GATE exam, bye bye.